आयोन्स क्या होते हैं? एक्टिव स्पीशीज जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं उन्हें हम बोलते हैं आयोन्स, राइट। और इसका मीनिंग एक्चुअल में I on means highly active, I on, right. So ये जो वर्ड है ये दिया गया था माइकल फैराडे की तरफ से और कम से कम भी ये डेढ़ सौ साल पहले की बात है। तो जो केटायंस है जिसे कि हम इन शॉर्ट लिखते हैं आई ओ एन, आयॉन्स, और इन आयॉन्स की दो कैटेगरी है, एक है कैट आयॉन जिसे हम इन शॉर्ट लिखते हैं केटायन, और दूसरा है anion. Anion means anion, right. So cation वो होते हैं जो पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज होते हैं और एनायंस वो होते हैं जो नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज होते हैं। केटायंस और एनायंस में जो चार्ज होते हैं उन चार्ज के आपके प्रेजेंट सिलेबस में रीजनिंग नहीं है, बस मैं आपको यहाँ पर रीजनिंग ये दे रहा हूं कि जो पार्टिकल्स हैं उनमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दो तरह के मेनली चार्ज पार्टिकल्स हैं, राइट। और जब ये दोनों पार्टिकल्स के नंबर इक्वल हो जाते हैं तो उस वक्त इन पे नो चार्ज होता है, और जब इलेक्ट्रॉन इसमें से प्रोटॉन से ज्यादा हो जाता है तो नेगेटिव चार्ज हो जाता है, और अगर प्रोटॉन से इलेक्ट्रॉन्स का नंबर कम है तो पॉजिटिव चार्ज होता है। मैंने ऐसा नहीं कहा है कि प्रोटॉन्स कम हो जाते हैं, क्योंकि प्रोटॉन्स ना तो इसमें ऐड होते हैं ना ही रिमूव होते हैं, केवल इलेक्ट्रॉन्स ऐड या रिमूव होते हैं, राइट। तो खैर अब यहाँ पर पॉइंट ये है कि इन कैटायंस और एनायंस में जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस हैं, अपोजिट चार्ज होने की वजह से इनके बीच में एक इलेक्ट्रिकल फोर्स होगी, अट्रैक्टिव फोर्स होगी, केवल attractive force, not repulsive, never repulsive, केवल अट्रैक्टिव। उसके कारण हमेशा ये अपोजिटली चार्ज जो आयंस हैं वो कंबाइन हो जाते हैं। लेकिन जब भी ये कंबाइन होते हैं तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमेशा जो चार्ज है वो कंजर्व रहेगा, राइट। चार्ज हमेशा कंजर्व रहेगा, means all positive should be equal to all negative, यही इसका रूल है, all positive should be equal to all negative. अब इनके हम अगर कैटेगराइजेशन करें तो यहाँ पर दो मेन कैटेगरीज हैं, इन आयंस की दो मेन कैटेगरी है। एक तो है कि एक एटॉमिक स्पीशीज जिसको हम बोलते हैं, जिसमें कि सिंगल एटम इन्वॉल्व है, वो ये कैटेगरीज हैं एटॉमिक स्पीशीज की। और दूसरा है पॉली एटॉमिक स्पीशीज, जिसमें कि एक से ज्यादा एटम्स यूज हो रहे हैं तो पॉली एटॉमिक हो गए, ऑलराइट।
और इनकी फर्दर जो सब कैटेगरीज है केटायंस की, वो सिंपल है। जैसे कि ये सभी जो केटायंस है आप देख सकते हैं कि इन सभी पे सिंगल यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, राइट। और इन्हें हम बोलते हैं मोनोकेटायंस, मोनोकेटायन। और अगर डबली चार्ज हो जाते हैं तो इनको हम बोलते हैं डाइकेटायंस, राइट। सो यहाँ पर आपके पास कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, जिंक है, आयरन है, कॉपर है। तो ये डबली पॉजिटिव केटायंस हैं। और भी हैं, यहाँ पे आपके पास कुछ लिमिटेड सी एग्जाम्पल दे रखी है, क्योंकि हम इस क्लास में इसको केवल इंट्रोड्यूस दे रहे हैं, एक इंट्रोडक्शन है इसका। एल्यूमिनियम और फेरस, ये दो हैं हमारे पास ट्राई पॉजिटिव वाले केटायंस, राइट। अब यहाँ पर आपके पास कुछ ऐसा भी सिचुएशन दे रखा है, जैसे कि आप यहाँ देखें तो आयरन के पास यहाँ देखिए सिंबॉलिकली यहाँ रोमन न्यूमरल्स में इस तरीके से टू बनाया हुआ है, राइट। और यहाँ पर कॉपर के नीचे भी टू बनाया हुआ है, यहाँ आयरन के नीचे थ्री बनाया हुआ है। तो ऐसा तब सिचुएशन पॉसिबल है जब एक ही एटम, राइट, एक ही एटम एक से ज्यादा वैरायटी का केटायन बना सकता है, ठीक है। तो यहाँ जैसे आयरन है तो आयरन एक से ज्यादा वैरायटी का केटायन जब बना सकता है तो हम कभी भी इस आयरन को अगर सिर्फ यहाँ तक लिखते हैं I R O N, तो ये इसकी इंफॉर्मेशन को इनकम्प्लीट रखता है और इस इंफॉर्मेशन को हम पूरा कर सकते हैं इसके ब्रैकेट में ये रोमन न्यूमरल का टू या फिर रोमन न्यूमरल का थ्री लगा करके, राइट। सिमिलरली कॉपर के यहाँ पे दो तरह की कैटेगरी होती है केटायंस की, एक होता है कॉपर का प्लस टू, एक होता है कॉपर का प्लस वन। तो जिनके भी आगे आपके पास इस तरीके से रोमन न्यूमरल्स लगे हैं तो ये अंडरस्टूड है कि वो एक से ज्यादा बना सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉपर की भी एग्जाम्पल को इसमें शामिल किया गया है। तो इस तरीके से जो केटायंस हैं उनकी कैटेगरीज में है मोनोकेटायंस, डाइवेलेंट केटायंस और ट्राइवेलेंट केटायंस, राइट। इसमें टेट्रावेलेंट केटायंस नहीं होते हैं, केवल तीन तक ही होते हैं। और उसी तरीके से अगर हम यहाँ पर एक स्पीशीज, स्पेशल स्पीशीज देखें यहाँ पर, तो आप नोटिस करेंगे कि इसका नाम है हाइड्रोजन का केटायन और आप देखेंगे कि ये एनायन भी बना सकता है। तो इसलिए हाइड्रोजन का जो केटायन है वो यहाँ पर जो केटायनिक स्पीशीज बना रखा है, आप ये ध्यान रखिए कि हाइड्रोजन जो है एक पॉजिटिवली चार्ज्ड केटायन बना सकता है और इसीलिए हमने इसको इस कैटेगरी में रखा है क्योंकि यहाँ पर नॉन मेटल के केटायंस रखे हुए हैं सारे या एनायंस रखे हैं। अब मैं यहाँ पर एक बात जनरलाइज्ड फॉर्म में कहूंगा कि जो नॉन मेटेलिक एलिमेंट्स हैं वो जनरली एनायंस बनाते हैं, जनरली, not always.
सिमिलरली जो यहाँ पर है, यहाँ होगा कि मेटेलिक है और मेटेलिक जो है जनरली पॉजिटिव केटायंस बनाते हैं, राइट, पॉजिटिव आयंस बनाते हैं, मींस केटायंस बनाते हैं, पर कुछ मेटल्स ऐसे हैं जो कि नेगेटिव बना लेते हैं। वेल, इस एग्जाम्पल में, इस कंटेक्स्ट में, इस सिलेबस में अभी हमने ये नहीं पढ़ा है और अभी आप इसे इस बुक में नहीं देख सकते हैं। खैर, तो ये सारी जनरल जनरल बातें हैं कि जो नॉन मेटालिक्स हैं वो एनायंस बनाते हैं। तो जब भी कोई एनायन बनाता है तो उसके लिए एक बड़ा ही स्पेशल शब्द है, आप उसके नाम के पीछे I D E देखेंगे, जैसे chloride, bromide, iodide, oxide, sulphide, nitride, azide, right. इस तरीके से बहुत सारे नाम हैं, उनके पीछे हम लगा देते हैं I D E. तो I D E तभी यूज करना है जब वो एटॉमिक हो और वो एनायन हो, एटॉमिक एनायंस के लिए I D E. तो यहाँ पर इस कैटेगरी में देखेंगे कि ये सब जो पहले हैं ये सभी मोनोवेलेंट एनायंस हैं। मोनोवेलेंट मतलब वेलेंट माने उनकी वैलेंसी, मतलब वैलेंसी का मतलब क्या हुआ, वैलेंसी का मतलब कंबाइनिंग कैपेसिटी, वैलेंसी का मतलब कंबाइनिंग कैपेसिटी। ओके, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन के ऊपर टू नेगेटिव है तो इसको ऑक्साइड बोलेंगे, सल्फाइड एस टू नेगेटिव हो गया। उसी तरीके से नाइट्राइड है एन थ्री नेगेटिव, राइट। अब अगर हम इन दोनों को कंबाइन करें, देखें ये अपोजिट चार्ज है तो इनमें अट्रैक्शन होगी, जैसे कि कॉपर है तो वो इनसे कंबाइन हो सकता है। तो अगर कॉपर के कॉम्बिनेशन अगर मैं ब्रोमाइड से करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसको हम सी यू बी आर लिखेंगे। सी यू बी आर क्यों लिखेंगे? क्योंकि कॉपर पे एक पॉजिटिव है और वो एक पॉजिटिव ब्रोमाइड के एक नेगेटिव से न्यूट्रलाइज हो जाएगा, इसीलिए एक कॉपर और एक ब्रोमाइड इस तरीके से लिखा जा सकता है, राइट। और लिखने का तरीका यह है कि सबसे पहले आपको केटायन लिखना है और उसके बाद ही आपको एनायन लिखना है, ठीक। अब मान लीजिए कि अगर मैं इसी कॉपर को अगर मैं कंबाइन करता हूं ऑक्सीजन से, तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं कॉपर को ले लेता हूं और मैं इसको ऑक्सीजन से इस तरीके से कंबाइन करता हूं कि एटलीस्ट एक कॉपर एक ऑक्सीजन से तो जुड़ेगा ही ना, कम से कम एक तो जुड़ेगा ही, एक के बिना तो जुड़ना ही कैसा। तो आप देख सकते हैं कि इस ऑक्सीजन पे क्योंकि दो नेगेटिव चार्ज है यहाँ पर और कॉपर पे यहाँ पर लिया हुआ एक पॉजिटिव चार्ज इस केस में, तो अब आप देखेंगे कि आपके पास क्योंकि कंजर्वेशन है चार्जेस का, जो नेट पॉजिटिव है नेट नेगेटिव है आपस में हमेशा इक्वल होने चाहिए। तो आप यहाँ पे दो कॉपर करेंगे और इसको हम लिखेंगे सी you two O, right. मैं इसको थोड़ा क्लियर लिख देता हूँ, सी you two O. जो ये वाला टू लिखा हुआ है ये टू बताता है कितने एटम्स हैं। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करते हैं। मान लीजिए कि कॉपर प्लस वन ना होकर के ये वाला कॉपर होता कॉपर प्लस टू, और इसको हम ऑक्सीजन से कंबाइन करते हैं तो ये कंपाउंड बड़ा ही सिंपल होता है सी यू ओ। यहाँ देखें कॉपर और ऑक्सीजन पे जो चार्जेस हैं वो प्लस टू है कॉपर पे और ऑक्सीजन पे है माइनस टू। दोनों के चार्ज नेट मिलकर के ज़ीरो हो गया, बस इतना सा काम खत्म। इसका मतलब ये हमारा सही फॉर्मूला बन गया है। अच्छा, अब सपोज कीजिए मैं इसको एल्यूमिनियम को अगर मैं ऑक्सीजन से जोड़ता हूं तब क्या बनेगा। तो देखिए आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये एल्यूमिनियम है, ये ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन पे माइनस टू है, एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री है। आप जब भी एल्यूमिनियम का कोई भी एटम, कोई भी आयन लेंगे तो हमेशा प्लस थ्री ही रहेगा। तो अब अगर आप एल्यूमिनियम को यहाँ से देखें तो एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री है तो ऑक्सीजन माइनस टू है, इन दोनों को बैलेंस करना है। मतलब मेरे पास एक नंबर तीन है और एक नंबर दो है। इन दोनों को मैं क्या करूं कि ये आपस में नेट रिजल्ट जीरो दे दे। तो उसका तरीका यह है कि मैं इसको अगर मैं इंटू टू कर लेता हूं और मैं इसको इंटू अगर मैं थ्री कर लेता हूं तो मुझे यहाँ मिलता है माइनस सिक्स और मुझे यहाँ मिलता है प्लस सिक्स, और ये रिजल्ट दे देगा आपको, आ, ये जो माइनस सिक्स और प्लस सिक्स है ये रिजल्ट आपको देगा जीरो रिजल्ट, राइट। तो इसका मतलब ये हो गया कि मैं यहाँ पर एल्यूमिनियम के लूंगा दो आयंस और ऑक्साइड के लूंगा तीन आयंस। अब आप देखें इस वाले थ्री को इस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा प्लस सिक्स। सिमिलरली ऑक्सीजन के लिए आपके पास यहाँ माइनस टू है और यहाँ पर थ्री है और आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे you will get minus six, और दोनों को जो आप जोड़ेंगे तो आपके पास नेट चार्ज आएगा जीरो। इस तरीके की जो कॉम्बिनेशन है वो हम कर सकते हैं। तो हमारे पास जो भी कंपाउंड बनते हैं आयंस को जोड़ करके उन्हें हम बोलते हैं फॉर्मूला। ओके, सो ये फॉर्मूला कहलाते हैं, मॉलिक्यूल्स नहीं कहलाते हैं। इसी कैटेगरी में केटायंस और एनायंस में कुछ ऐसे भी आयंस हैं जो कि एक से ज़्यादा एटम से मिलके बने हैं, जैसे कि अमोनियम, यहाँ देख सकते हैं आप ये अमोनियम है, एक नाइट्रोजन चार हाइड्रोजन मिलके बनाते हैं अमोनियम, और अमोनियम पे है एक पॉजिटिव चार्ज। उसी तरीके से है नाइट्रेट की एग्जाम्पल, एक नाइट्रोजन तीन ऑक्सीजन मिल जाते हैं और ये बनाता है single anion, single charge anion. Carbonate है तो डबली एनायन है, और इसी तरीके से सल्फेट है तो यहाँ पे देखिए डबली एनायन है, एक फॉस्फेट है जो कि यहाँ पे माइनस थ्री है, राइट। तो इन सभी कंपाउंड्स में मैं ये समझता हूं कि आपको इन दोनों के बारे में जरूर जानना चाहिए। सल्फाइट, सल्फेट, आप जरा इस आई पर ध्यान दीजिए, इस आई पर, ये है आइट, ये है एट। जब आई है इसका मतलब कि इसमें ऑक्सीजन तीन है, और जब एट है मतलब ऑक्सीजन एक नंबर ज्यादा आ गया, राइट। तो सल्फाइट हो गया S O three two negative और सल्फेट हो गया S O four two negative, right. अब इनके बारे में कि ये कैसे बने हैं ये हमारे क्योंकि सिलेबस में नहीं है तो मैं इनको अभी फिलहाल डिस्कशन से बाहर रखता हूं। अब अगर हम इन पॉली एटॉमिक्स का भी कॉम्बिनेशन करें इनके साथ तो क्या होगा, तो हम यहाँ पे एग्जाम्पल में देख सकते हैं। मान लीजिए कि मैं इस फॉस्फेट को कंबाइन करना चाहता हूँ कंबाइन करना चाहते हैं इनको हम मैग्नीशियम से, राइट, मैग्नीशियम से। तो आप इसको लिखेंगे कि ये Mg है, Mg पर प्लस टू है और फॉस्फेट जो है इस पर माइनस थ्री है। तो इनके प्लस टू और माइनस टू को बैलेंस करने के लिए मैं यहाँ पर थ्री लगाऊँगा और यहाँ पर आप लगाएँगे टू। लेकिन ये ध्यान रखिए क्योंकि ये पॉलीएटॉमिक है तो आपकी पूरा ग्रुप दो बार लेना पड़ेगा, इसीलिए हमें यहाँ पर इसके पूरे के नीचे ही टू लगाना पड़ेगा, राइट। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि इनका यूज जो है ब्रैकेट्स जो है, ब्रैकेट्स का यूज है कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए। अब अगर मैं इसको इस तरीके से लिख देता हूँ M G three P O four two, तो आप देखेंगे कि ये टू यहाँ पे नॉनसेंस लग रहा है कि फोर्टी टू दिख रहा है, राइट। ओके, अब सपोज कीजिए कि मैं इसी में एक एग्जांपल लेता हूँ पॉजिटिव के साथ में। तो आपके पास सपोज पॉजिटिव कैटायन, देखिए पॉजिटिव कैटायन इसमें फिलहाल के लिए हमारे पास यही एक है अमोनियम। अब देखिए अगर मैं अमोनियम को कार्बोनेट से अगर जोड़ देता हूँ तो क्या होगा, अब देखिएगा कि मैं अमोनियम के लिखूँगा इस तरीके से एन एच फोर, ये पॉजिटिव आ गया, और कार्बोनेट को सी ओ थ्री और इस पे है माइनस टू। आप ये चार्ज जो इसके ऊपर दिख रहा है लिखता हुआ, ये आपने लिखना नहीं है एक्चुअल में, फाइनल रिजल्ट में चार्ज हमें नहीं दिखना चाहिए। अब क्योंकि यहाँ माइनस टू है तो मुझे इसको डबल करना चाहिए, राइट। तो मैं यहाँ लिखूंगा एन एच फोर का whole bracket and then two, मतलब कि अमोनियम कैटायन जो है वो यहाँ पे डबली यूनिट्स यूज होंगे और कार्बोनेट का सिंगल यूनिट यूज होगा। इन बातों के यहाँ पर रूल्स के तौर पे बोला गया है, राइट, और इसे क्रिस क्रॉस रूल बोला जाता है, क्रिस क्रॉस रूल। ये मतलब कि इसका चार्ज इसके लिए, इसका चार्ज इसके लिए, राइट। खैर इसकी जरूरत नहीं है, अगर आपको मेरी बातें समझ में आ गई हैं तो आप इसको समझ सकते हैं। अब अगर हम समझते हैं कि जो केमिकल फॉर्मूले हैं, आपको अब केमिकल फॉर्मूले अगर बनाने आ गए हैं तो अब आप इन केमिकल फॉर्मूलाज का, मॉलिक्यूलर फॉर्मूलाज का आप यूज कर सकते हैं उनके मॉलिक्यूलर मासेस निकालने के लिए या फिर फॉर्मूला मासेस निकालने के लिए। एक तो होता है फॉर्मूला यूनिट मास जो कि आयनिक कंपाउंड्स के लिए इस्तेमाल होता है, जो आयन से बने होते हैं उनके लिए फॉर्मूला यूनिट मास, और जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके लिए होता है मॉलिक्यूलर मास, राइट। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपके सामने एक कंडीशन रख देता हूं, जैसे कि मान लीजिए कि मेरे पास ये एच एन ओ थ्री है जो कि एक मॉलिक्यूल है, नाइट्रिक एसिड एक मॉलिक्यूल है, राइट। और इसी तरीके से अगर आपके पास यहाँ पर जैसे वाटर है तो वाटर भी एक मॉलिक्यूल है। तो इनके मासेस कैसे निकाले जाएंगे? इनके मासेस हमने जो ऊपर टेबल कर रखा था, इस जिस टेबल में कि इनके सभी मासेस की पूरी लिस्ट गिवन थी, अवेलेबल था लिस्ट, राइट, हम उसी टेबल की हेल्प से, राइट, हम उस टेबल की हेल्प से इन सभी के मासेस को जस्ट एल्जेब्रिकली ऐड कर लेंगे और इसके बाद हमारा को इसमें इनके मासेस पता लग जाएंगे। तो ये है वो टेबल जिसमें कि आपके पास एटॉमिक मासेस गिवन है, तो ये कुछ लिमिटेड एलिमेंट्स के हैं।
और बाकियों के लिए आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो अब मैं जैसे यहाँ पे निकालना चाहता हूँ किसी का मास, फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैं निकालना चाहता हूँ कैल्शियम क्लोराइड का मास, तो मैं उसके लिए क्या करूँगा, मैं कैल्शियम का मास जो कि 40 है और क्लोराइड का मास जो कि 35.5 है, इनको जस्ट ऐड करूँगा। तो यहाँ पर आप देखें कैल्शियम का मास 40 है प्लस 35.5 मल्टीप्लाइड बाय 2, क्योंकि यहाँ पे दो क्लोराइड है। जस्ट इसको सॉल्व कीजिए and you will get the answer as triple one. Similarly एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए कैल्शियम कार्बोनेट के, तो ये कैल्शियम है प्लस इसमें एक कार्बन है प्लस ऑक्सीजन के तीन हिस्से हैं, राइट। तो कैल्शियम का हो गया 40, कार्बन का हो गया 12 प्लस तीन इंटू सिक्सटीन, ये 16 जो है ऑक्सीजन का मास है, आप उस टेबल से देख सकते हैं और इसको आप एड अप करेंगे and you will get 100। Okay, अब सपोज कीजिए अगर मैं नाइट्रिक एसिड के लिए या वाटर के लिए अगर कैलकुलेशन करना चाहूंगा तो वो आप कैसे कर सकते हैं, तो वो भी बहुत सिंपल है। ये देखिए, सपोज कीजिए कि मैं इसमें लेता हूं H two S O four को, तो इसके लिए आपको मास निकालना है, तो हाइड्रोजन का मास हो गया one into two, because hydrogen का मास है 1 और 2 है यहाँ पर टोटल एटम्स, प्लस सल्फर का मास हो गया 32 प्लस 4 मल्टीप्लाइड बाय 16 जो कि ऑक्सीजन का मास है, and you add them you get 98, right. तो इस तरीके से आप मॉलिक्यूलर मास निकाल सकते हैं और फॉर्मूला मास निकाल सकते हैं। ओके, अभी इन क्वेश्चन में यहाँ पे साफ-साफ पूछा गया है कि कितने एटम्स प्रेजेंट हैं एक मॉलिक्यूल में और एक आयन में, राइट। अब देख सकते हैं कि आपको यहाँ साफ तौर पर दिख रहा है कि इसके अंदर टोटल हमारे पास तीन एटम प्रेजेंट हैं, दो हाइड्रोजन के और एक सल्फर के, और इसमें हमारे पास है टोटल पांच एटम, एक फास्फोरस का और चार ऑक्सीजन के। तो इस तरीके से बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में जो कि आप कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी। ओके, अब हमारे पास ये लास्ट कॉन्सेप्ट है जो कि है molecular mass and mole concept के लिए। तो मॉलिक्यूलर मास तो आपको निकालना का तरीका पता चल चुका है कि कैसे निकालना है। अब हम बात करते हैं MOLE कॉन्सेप्ट का। तो मैं MOLE कॉन्सेप्ट समझाने के लिए यहां पर आपके सामने एक एग्जांपल लूंगा H two S O four का। अगर मान लीजिए ये मॉलिक्यूल है H two S O four, right, ये है एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल, और इस एक मॉलिक्यूल का जो मास है वो है 98, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं नंबर लिखा हुआ 98, और साथ में आपने इसका यूनिट लगाना है U. This is the mass of one molecule. Okay, अब बात है ये कि अगर मेरे पास यही मॉलिक्यूल इतने हो जाएं, six zero two three zero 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 and so on, और इसमें टोटल हमारे पास कितने जीरो लगने चाहिए, टोटल 20 जीरोस लगने और चाहिए।
राइट। तो इतने बड़े नंबर के जब आप मॉलिक्यूल्स, इतने मॉलिक्यूल्स ले लेंगे तो उसके मास को कितना निकालेंगे, तो वो मास जो है यहाँ पे बताया गया है कि वो मास आता है 98 ग्राम, राइट। ध्यान दीजिए इस ग्राम के ऊपर और यू के ऊपर, राइट। तो मैं यहाँ पर आपको एक बात बता देता हूँ कि जो यू है, यू, यू हमेशा सिंगल के लिए यूज किया जाएगा, यू, यू सिंगल के लिए यूज होता है। और जब हम बात करेंगे कि एक मोल का मास कितना है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है कि रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास पूछा गया है, आप ध्यान से देखना कि यहाँ पे एक शब्द है रिलेटिव, ठीक है, मॉलिक्यूलर मास नहीं पूछा, रिलेटिव। तो रिलेटिव में आप देखेंगे कि आपने इसका आंसर कैसे निकाला है, आप देखेंगे कि ये 18 यू आ जाता है। सिमिलरली नाइट्रिक एसिड का आप देखेंगे तो यहाँ पे 63 यू आ जाता है। तो ये है एक मॉलिक्यूल का मास, राइट। जब मैं बात करता हूँ कि इसको 6.023 times ten raise to the power 23 इतने मॉलिक्यूल्स का मास कितना निकलेगा, तो आप डेफिनेट सी बात है कि आप इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं और एक बड़ा नंबर ले सकते हैं। लेकिन साइंटिफिकली इस नंबर को हम एक नाम देते हैं, वो है mole, right. 1 mole it is equal to this number. इस नंबर को हम बोल देते हैं Avogadro's number, Avogadro's number, right. लेकिन ये नंबर एवोगैड्रोज ने दिया तो है, बट पॉइंट सिर्फ ये है कि इस नंबर को हम मोल बोलते हैं, 1 mole, right. Just like you speak of dozen, right. अगर मैं डजन बोलता हूं तो dozen stands for 12 and similarly cent stands for 100, जैसे परसेंट, राइट, पर डजन परसेंट। तो dozen stands for 12, cent stands for 100. Similarly, mole stands for this big number 6.023 multiplied by 10 raised to the power 23rd. So see, this is a big number. आप इसे बोल सकते हैं कि it is a chemical dozen, right? Chemical dozen, क्योंकि केमिस्ट्री में हम इसी को यूज करते हैं। It's a quite big number, right? But not the biggest number in the universe. Okay, so 1 mole का मास कितना होता है? सो 1 मोल का मास न्यूमेरिकली सेम डिजिट्स का होता है, एक्सेप्ट उसके पीछे जो यूनिट लगते हैं वो होते हैं ग्राम। यानी कि अगर मैं लिखूंगा कि 1 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, इसका मास है 18 यू, और मैं लिखता हूं अगर 1 mole of molecule of water, तो ये हो जाएगा 18 ग्राम। ऑलराइट, सो ये डिफरेंस है कि इसके ग्राम और यूनिट्स का, एक मोल और 18 ग्राम का, राइट।
अब हम बात करते हैं इस MOLE के रिलेटेड, राइट। जैसे कि अगर आपको यहाँ पता चल गया है कि वाटर के एक MOLE का मास 18 ग्राम है, तो अगर मैं आपको यहाँ सिंपल पूछूँ कि दो MOLE वाटर का मास कितना होगा, तो it's simple answer is 36 gram, just double it. Half mole water का मास कितना होगा, 9 ग्राम, राइट। अब सबसे पहली बात यह कि आपको एक मॉलिक्यूल का अगर मास ही नहीं पता होगा तो आप इस काम को करेंगे कैसे। अब मान लीजिए मैं इसी चीज को नाइट्रिक एसिड के लिए करता हूं, तो नाइट्रिक एसिड के एक MOLE का मास कितना है, तो नाइट्रिक एसिड के एक MOLE का मास है 63 ग्राम। यहां पर आपको मेंशन करना जरूरी है कि ये नाइट्रिक एसिड है, तो इसके दो MOLE का मास कितना हो जाएगा, जस्ट 63 का डबल, 126 ग्राम। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि दो MOLE का मास 36 ग्राम होगा या दो MOLE का मास 126 ग्राम होगा। ध्यान से समझिए, दो MOLE का मास 36 ग्राम नहीं है, ये दो MOLE वाटर मॉलिक्यूल का मास 36 ग्राम है और ये दो MOLE नाइट्रिक एसिड के मॉलिक्यूल्स का मास 126 ग्राम्स है, राइट। सो सिमिलरली आप इस तरीके की कैलकुलेशंस आप यहाँ पे कर सकते हैं और इसे ही हम बोलते हैं बेसिकली MOLE कॉन्सेप्ट। आओ अब हम इसको न्यूमेरिकल को देखें कि यहाँ पर ये बात कैसे समझाई जा सकती है इस चीज को। यहाँ पर आपके पास इसको पूरा टेबुलराइज फॉर्म में दिखाया हुआ है कि एक MOLE में क्या हो सकता है। जैसे एक MOLE हाइड्रोजन के एटम है तो उसमें इतने एटम्स होंगे और इसका मास एक ग्राम होगा। कोई भी आयन होंगे तो उसके अंदर इतने पार्टिकल होंगे। बेसिकली आपको जहां जहां MOLE दिख रहा है उस MOLE में इतने ही पार्टिकल्स होंगे। इसका पॉइंट, सेंट्रल पॉइंट यही वाला है कि जितने भी आपको पार्टिकल्स दिख रहे हैं वो एक MOLE में इतने ही होंगे, ठीक है। और उसको आप ग्राम में लिखेंगे। ग्राम के पीछे ये प्लूरल वर्ड यूज नहीं होगा, ये ध्यान रखने कि कोई भी यूनिट है जैसे मीटर है, ग्राम है, किलोग्राम है, किलोमीटर है, do not add plurals with the units, right. So gram is the right word. अगर वन ग्राम है it is one gram, right. अगर टेन ग्राम है again it is ten gram, right. उसी तरीके से सेकेंड्स, आवर्स, मिनट्स, डेज, ये सभी जो है यूनिट्स हैं टाइम के, इनके पीछे हम कभी भी प्लूरल नहीं लगाते हैं। अब लोग ऐसा कर लेते हैं, एग्जाम पे पेपर आते हैं थ्री आवर्स लिखा हुआ होता है, ठीक है, but that is not the IUPAC rules according to which we write it, right. अब देखिए यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है, कैलकुलेट आपको करना है मोल्स ऑफ द फॉलोइंग। आपको मोल्स निकालने हैं 52 ग्राम हीलियम के लिए। तो हम कैसे करेंगे इसके 52 ग्राम हीलियम के लिए मोल्स निकालने का काम? देखिए बहुत सिंपल है। सबसे पहले आप हीलियम को देखिए, हीलियम का मास कितना है, हीलियम का मास है 4, राइट। अगर मैं यहाँ पे 4 ग्राम लिख लूंगा तो डेफिनेटली ये हो जाएगा 1 MOLE, राइट। तो 4 ग्राम हीलियम में, हीलियम के 4 ग्राम में 1 MOLE हो गए।
तो 52 ग्राम में कितने होंगे? तो आप इसको यूनिटरी मेथड से देखेंगे कि अगर 4 ग्राम में वन मोल्स हैं तो ऑब्वियसली फिफ्टी टू में कितने हो जाएँगे? One by four multiplied by fifty two that gives you thirteen right अगर किसी को यूनिटरी मेथड नहीं आता है then आपको मैथमेटिक्स थोड़ी सी देखनी पड़ेगी। सिमिलरली आप देखिए इन पार्टिकल्स के बारे में बात किया जा रहा है कि अगर इतने एटम्स हो तो कितने मोल्स निकलेंगे। देखिए, अगर आपको मोल्स दे रखा और नंबर्स का डील किया है तो आप नंबर से डील करेंगे। 6.023 times 10 to the power 23 अगर इतने होते तो कितने मोल्स है? हमारे पास one mole which is the definition एक पार्टिकल के लिए क्या होगा? Divide by this number 6.023 10 to the power 23 तो 12 into ten to the power twenty three के लिए क्या होगा? मैं डेसिमल को यहाँ पे ओमिट कर रहा हूँ। तो just multiplied by 12 times 10 to the power 23 and you get number 2 right so here is the solution आप इसको देख सकते हैं कि इसको सॉल्व किया गया, बड़ा ही लंबे चौड़े फॉर्मूले लगा के बट आप इसको सिंपल वे से आप करेंगे तो आपके पास तब भी आंसर्स तो वही आएँगे, ठीक है? पर आपको मेन कॉन्सेप्ट की बात, अगर कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया फिर कोई दिक्कत नहीं। ऑल राइट सो इस तरीके से आप बाकी के जो न्यूमेरिकल्स हैं, ये मैं सभी न्यूमेरिकल्स यहाँ पे नहीं करवाना चाहता, क्योंकि आप फिर प्रैक्टिस कैसे करेंगे तो आप इन सभी की प्रैक्टिस कीजिए, और यदि कोई डाउट आता है तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कीजिए। और ये सभी न्यूमेरिकल्स आपको करने ज़रूरी हैं, क्योंकि एग्जाम में ये बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होंगे। ओके।